जो पूरा डिस्टर्स करेंगे आशी क्लास में तो अलोप यू आप जल्दी से जॉइन हो जाएं सारे बूर्मानिन मंदलाशिन राणू और जो भी आपते जो बच्चे जॉइन होते हैं डेली वो उन बच्चों को आप जॉइन कर लें कि शायद बच्चों को पता नहीं होगा तो आज थलास होने वाली थी वह उसका नोटिस नहीं मिल पाया तो आप सबको जॉइन कर लें जल्दी से तो हम स्टार्ट रने जा रहे हैं जो अपने पूर्शन से हैं उनको आगए तो हमने ट्वेल तक डिस्टर्स हम कर लिया था पिछली त्रास में तो जो त्लास होई थी हमारी तो आज हम जो है थर्टी नमबर दे पूर्शन को डिस्टर्स कर रहेंगे तो आप देच सकते हैं इसमें आपने पास यह पर पार एनर्जी से पोर्शन है इस्प्रिंग आपने पास और उसका जो बोड़र्ट रंड इंट्री इस एक्सटेंशन फ्रों लट विल वी तो इसमें थे लेंग्ड कूचिए लग्ड को इंट्रीज कर रहें जब हम इस्प्रिंगी तो इतने बर्थ लंबाई में प्रती तरेंगे प्रसार तरेंगे तो इतना त्वार रहत दरना पड़ेगा वर्त लंत इतना होगा यह कुछ है तो इसके लिए लगाएंगे जो फॉर्मुला होता है अपने पास में फोर्च इन्टु में मतलब थी चेंज इन लेंड डिस्प्रेश्मेंट वाल तो जैसा हमें पता है थी हमें अब बरत्रन निताल लाएं तो बरत्रन नितालने लिए अमें त्यात अना पड़ेगा जो एनजी है उससा डिस्ट डिफ्रेंश लेंदे पाइनल मायनास इनीचल तरहींदी तो जब एच्टेंशन एलवन तक है तो उस जो इस्प्रिंग रहा सजीयर हो जाती है जैसे हम अब कुछ इनर्जी श्राइदे है इस्प्रेंध नर्जी स्टेंशन इनर्जी उन डाएं तो वोदी हाफ ते हैस स्वाइर से हाफ ते हैं वन स्वाइर हो जाएगा तो हम उसको लेंग सब्सक्राइब बढ़ा दे तो इस्टोड एनर्जी पितनी होदी है फाइनल आफ ते यहां लेलें इतनी हो दए तो तो आफ यहां पर चेंज लें डिफरेंस आप लटेंशन पर इस्टोड एनर्जी तो हम एस पास निदलती है बर्दद जो है एच चंटोंज द तरेंगे लट तो AT तो आप देच सकते हैं कि इस्प्रिंद एनर्जी का फॉर्मुला लबाया है हमने बहुती पल और बहुती बेसिद पूच्छन जो पूचा जाता है यह पूच्छन आपको प्रिवियस पूच्छन जब आप पिछली सालों ते नीट यही थे बर्द पावर एनर्जी चेप्ट तो आपने पास पूचे जाते हैं रेशो बहाते हैं काफिये इसमें तो इसंद आता आपने पास पूचछा जाते हैं रेशो बारले काफी है फोई बीड आउट तो पूछ सकते हैं पूछाते बीडर्मोणीफ शानी ने अजय आदा सबस्क्राइब ले था धाउट तो पूछ सकते हैं से यृषिन में अभी अधले पूछन पर बढ रहे हैं तो यह अपने पास में जो है अदला कुछ ने आप आता है एनलम चप्टर से है यह लगवद तो इसमें आप देख सकते हैं कि अपने पास यह गाड़ी है ताइप में अपने पास गाड़ी है उसमें त्या है एक बॉल लगती हुई है इस टीलटी बॉल जो है तौनों साइड से तोनों फॉर्नर से लगती होई है यह तो और अब आद यह ऐसमें आप आदी जो है वह एक्स लेरेशन ते साथ में बूप करना शूरू करती है ती दैन एक्सलेरेशन ए अब इसमें एक्सलेरेशन से ताड़ी चल रही है तो इसमें तनाव मतलब टेंशन पूछा है विसमें तो यह दोनों रसी हैं अभी तो दोनों जो रसी हैं उनमें तो तो दोनों रसी ओई है तो तो फिर उसमें जो है डोरियों की लेंथ और एंजल से नहीं रहे था तो वहां पर टेंशन चेंज हो जाएदी तो इसमें यहीं पूछा है तो यहां पर इंदी में बोल सकते हैं तो यहां पर एक तनाव डोरी बी ते तनाव से दो गुना होगा पूचा है तो यहां पर हमसे पूचा है तो आंसर में वह मंत्य त्या पूचा है तो इसे पता चल रहे हैं यहां पर हो रही है अब हमें ऐसे तरीने इस और सक्राइब को देलने आ इसको कि यह अपर यह आ पर यह अपर यह आपने पास कि अधरा पीठार इस वह सबस्क्राइब तो इसमें सबसे पहले हम डाइद्राम पे फोटाश रख परते हैं टाइद्राम चैसे बनेदा तो जैसे डाइद्राम इसमें ऑला है अपने पास में ती जरूंटर थे अपर खार शरूंटर तो हम लेशक्ते हैं यहां पर यह अल्ट्रेंट लग घंडल जो एक अंतर कॉंड चीसे बोलते हैं तो अससे यह अन्द भी कितना व जाएगा 60 भी घंड है दिप आप यहां पर हम एंगल तितना है और एक्सलेरेशन हमें तितना देना है अब बॉल है नीचे शस्पेंडेड है तो नीचे उस पर रेविटेशनल पोर्स तो लगी रहा होगा तो इसके तल लिए तो अब है यह जो पूरा सिस्टम में आदे बढ़ रा है आदे अध्य अधर आध पर आध्यों यह यह थैसे लिए दश्ञेरेशन है तो आधे मनने चाहिए तो फोर्स तो तो इस ता फाल जाहिए लोना चाहिए जो हम बोल सब्सक्रा आध्य तो लिए और फिर जो जादा होगा वो चीज दे दे ने तो इधर आजा है यदा 2t cos city और इधर T cos city तो दोनों के चेंज होगा 2t cos city minus t cos city यह तो इसके परावर होगा यह effective force होगा वाई जब पूरा system मूफ कर रहा है दारी के साथ में तो कोई ना को यह effective force तो होगा जिसकी वजह से यह तो यह बना है तो यह बना है तो यह बना है तो यह हो जाएगा ती माइनस ती बैट टू आज आ जाई थी तो फस्टेशन अममारे से बनती है सब्सक्राइब दूसरी चीज़ अब अमने लगाएंगे तहां पर यह पर भी फोर्स लगे दा तो उसको भी बैलेंस दना पड़ेगा तो टी ता सब्सक्राइब दो सब्सक्राइब दो टीरेक्षन अब्सक्राइब नहीं पर इस लिए जो प्लस बाई में और माइनस थी साइंस इस्टी यानि 3 यह वह इंस टी स्था प्रूज रखेंगी तो तो सॉल्फ तरहेंगे तो थित्वार टूज टू एम जी अब यहां से हमें त्या नने काल ला है तो थ्री रोड ट्री नीचे आ जाएगा और टू इहां से हमने टैंसानने ता ल्ली आप में फैरे सब्सक् attempt मिली है मैं मिल ये एक पार ये अ इसको रूजरि जा ये आहरे थनी रहत निया होगा ये कि आपने पास और तैंशन दने दने थे बाद उसकी वेलू है एक विशन बन में रख दी तो तैसे थिया बस हमें इन टैप ती कोश्चन जो है नलम में आपना है में फोर्स बैलेंस दना होता है अब हमें पता चल देया थी जो वारी है वह प्लस डाःेक्शन में जा रही है एक्चलेशन प पर्स यतना हो देया टी कॉस्सेकि उसलों ब रावरद आती है में थे तो एक्विशन बन दढ़ी थी या तो वहां से हमये जो है टी तो आगई 2 mg by 3 root 3 अब हमने टेंशन थी वैलू तो फस्ट इसलेरेशन थी वैलू आगई जी बाइ 3 root 3 तो यहां से हमारे पास में यह सिंपल पॉर्शन है मतला NLM से हमें बस यहां पर लेने हैं आपको ऐसे कहीं पूछ नहें आपके देखने को मिलते हैं और में इसमें कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं कि को पूछ लाएं कॉछ यहां कर दो हम जो अदला कूछन है उस पर अपने बढ़ सकते हैं थरी लिया होगा यह कूछन तो मेरे साब से समने तो जो अपना कुशन अब दला आता है वो कौन सा है तो कुशन नमर 15 के हम बात परते हैं यह अपने सब्सक्राइब कम सबस्क्राइब का इंचर च्पतावार च्प्रत्वा सबस्क्राइब और सबस्क्राया अब है और दला। थितनेस T दी है तो हमें जा पता चला है पहली लाइन से ऐत सर्कुलर डिस्ट ए वोदही रेडियस आर है थितनेस T है आ इरन से बनीए होगी है अगर यह से इंस धी और आएरन से थी पहले होगी है से मैटेरियल है थितनेस से थी है टी वाई-पॉर बलब रेडियस फॉर टैं सловंगे दो डिश्ट हैं अपने पास लिएक संसरी दोनों को सेम है यह पता चला है और यारन में4 छो से जाता है और परपेंडिकलर होता है फिर एसी दूब सी तो परपंदिकलर होता है फिर नेन वी तरह करते हैं तो in होता है जो horizontal है और side से मतलब जो tangent से जा रहा है वो चीज होती है तो अब इसमें हमें तैसे find तरीने 10 जो है अपना formula तैसे आएगा जो normal formula हो तो आपको याद होगा 10 जो परसे लिए फॉर्मुला होता है अज़ार अबाने पास में त्या है कोई रिंग होलो रिंग मुझे हैं अपने स्पेर से लिए तो यह सारे याद पन्ने होते हैं तुन और तो मास दिवन नहीं है तो अपने पास मास सना इसे आपने पास में आ जाएगा आ आई ये और आई वी में रिलेशन नावивать तो यह देख सकते हैं आप solution तो अपने पास में क्या है आप पे सबसे पहले हम त्याल लेते हैं आई ये दोनों ते लिए मोमेंट आप इनर्शिया लितना है तो सबसे पहले सबसे लिए मोमेंट आप इनर्शिया तो मास नहीं पता तो मास ते लिए द्यातना पड़ेगा भाई हमें पता है अपने पास में रो है मतलब सेम है आए रहा है तो जब मैटिवियल सेम होता है तो देंसिटी क्या होती है आपने आर स्कायरी त्यांट इसलिए दोनों ती डैंसिटी kो रो माल दिया अब हमें चाहिए वॉल्यूम वॉल्यूम थिया होगा अल्या या फिर थेथनन में आंद्विया अब दो expired युल्योटamentillas कदेआपने चाहए प wear खाइब यहां पर प्लिप्र यां पर पा सब्करने में तो यहां पर मल्टिप्लाय रहें थे आरसरां सब्करने प्लिपालो बेसिवर ऊपने पास आई यह इस एक अधिवियर नितान आा SCP सब्सक्राइब तो इसके लिए भी एमार सब्सक्राइब लगाएंदे आर्थी वेली त्याओधी रेडियस फोरार रदिया है यहां पर फोरार था सब्सक्राइब तो यहां पर मैं रेडियस फोरा था एक तो बच्वा दो पर रो पाई आर अश्वार था तो शोल तो जार देता हो या चांटप्ज़िस फोर और यह उदिया आरधी पावर फोर तुर शिस श्टी फोर पाई आधी पाई न्टीफ नटीफ जिक्वाएं दूँ तो यहां से अब हम डिरेक्ट पता चल रहा हुए ती है जो है आई वी ती वैलू ज्यादा है आई ये से अब इस अप्शन में तो हमसे फुचा है ये ज्यादा है सेम है ये चीज़ है लेतिन हमसे आप रेशो पूछ सकता है रेशो ऑप्शन बदल लेगा रेशो देते का तो यह अपने पास में कोश्चन है जो यह कुश्चन आपको मिलता है इसमें जो है तो याद रखना है कि यहाद रखना है कि यहां पर थितने से बन होती है से मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड बनना होता है या क्वंपेर तरने वाले कोश्चन भी आते हैं तो वह भी साइड से लेकिन जब थितने होती है ना तो वहां पर मास दिवन नहीं होता फिर तो उस तुछ में हमें ऐसे करते हैं मास टैल्कुलेट करना होता है डैंसिटी इ अपने बनता है इससे और मोमेंट ऑफ इनर्शिया से आपको जो है ताफी सारे पूशन आप देखते ही है ना दो डिस्क मिला देंगे इस फियर को चॉइंड तर दिया जाता है फिर पोशन पुचा जाता है ती तीन स्फियर को ट्राइंगल रिफॉर्में रगती है जाता ह है नियुक्त चॉशन देखते हैं तो यसे सब्सक्राइब बनते हैं यह जो है मोमेंट अफ इनर्शिया में आपको रिंद देखते ही इसपिस्ट पूचे जाते हैं आपको और व्ह पूचे जा सते हैं जैसे इस वाइर शीट का होता है और शीट लाइट स्ट आइंगलर शी इससे इससे बिरुट न यहां पूछल में ने की था न इससे में पूछे पार एक्षम से घृट बज़ता है ऐसे 2-3-3-3-2-3-3-3-3-3-2-1-5-3-2-3-3-3-3-1-2-3-2-1-2-3-3-3-4-3-4-3-1-2-2-1-2-3-2-1-2-2-1-2-1-3-2-1-1-2-2-1-3-2-1-2-1-4-4-3-4-3-2-2-2- कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं तो अब हम आधे बात करते हैं पूछन नमबर 16 पे तो पूछन नमबर 16 हम देच सकते हैं आप इत्यार है यह पूछन इस तो अगर हम देखने हैं तो यहां पे अपने पास में अध्यरेशन में तरह पूछा है तो त्यादिया है थी फिदर बिलो सोजा बॉड़ी ऑफ मास एंप विद दा यूनिफॉर्म स् यह सर्कुलर पाथ है मतलब हम बोल सकते हैं ती एक बॉड़ी है जो मूग दर रही है सर्कुलर पाथ पे और उस पाथ सर्कुलर पाथ वे ती रेडियस देती है आर दिवन है अब यहां पर यह दिवन तर मतलब P1 से P2 पॉइंट ते बीच में एक्सलेरेशन में चेंज पॉड़ी ऑफ मास है मोविन बिनता है यूनिपार्म स्पीड और सरतुलर पाथ उप रेडियस आ यूनिपार्म स्पीड है पता चल ला है सेम स्पीड से जा रहा है बस यहां पर एक्सलेरेशन पूचा है तो अब हम बोले ने ती जब हम सरतुलर मोशन पढ़ते हैं तो वह अपने पास होता है अटी जो है वह नॉर्मल फॉर्मॉलाह भी ऑफ और ऐल्फा ओस्पार्म एक्छलेरेशन जती थो है यह से इस्हां को वह तो दूसरा फॉर्मॉलाह झाल में जो आता है अपने पास एजड़ी पीड जो एक्चलेरशन चेंडियस ने जोड़ी पास च्या या ओमेजा इस्मर इंटु में ठीक present liber anywhere या फिर ओममेजा इंटु में आर ये दो स्फॉर्मले होते हैं तौनु छार्ट में सर्थीन honeymoon के सर्थीन मोशन जब भी कोई पार्टी तरु तरुक्क पे दो एक्सिलेड़ेशन लगता है तो तुक लगता है उसका तेन differenti इस टू लगता है कोई भी तो एक तो वेलोसिटी बढ़ रही है तो उस्तों इंत्रीज दने ते लिए तो नॉर्मल एचलेरेशन जो युनिफॉर्न मोशन जो अपने बंडी मोशन होती है उसमें लगता है वह होता है एटी टेंजेंशेल एक्षिलेशन जो इसली स्पीड बढ़ा रह है उसमेशेए सब्सक्राइब होती है तो यहां पर दितो थी दो एक्षिलेशन आं चाहिए चैंडे तो जब फाइनल एक्षिलेशन पूछा जाए मंसे तभी वी क्वीश्चन में और चींजेंड इने एक्षिलेशन लिएच लिखाओ या त्वेवल एक्षिलेशन दोनों acceleration का resultant find बनना होता है वो तैसे होगा 80 वेक्टर प्लस ACP वेक्टर से होता है वो अंडरूर 80 स्वाइड प्लस ACP स्वाइड से यह हमाने पास circular motion में कुछ जाते हैं इस पर काफी हमें पता है अब हम ऐसा वेक्टर समत्यों कर रहें यह भी चीज है क्योंति जो यह पर देथें पी बन पॉंट पर तो प्लस बाइन प्लस यह तेप में तो टैंजेंशेल एक्सिलेडेशन थी डायरेट्चन भी प्लस जेटर पो दी और जो सेंट्रीपेटल एक्सिलेशन वता होता है उसी राजट्चन ताहों थी सेंटर दी तरफ यानि माइनस आई त्यप हाँ प्लस दणाटा टिया तो हमारी पास में पता चल लेता है मैं तो टैंजेंशेल एक्सिलेशन होता है वहां स्पीट को बढ़ाता है और जो हमारे पास में कहुंसा होता है । एक्सिलेरेशन होता है बो डायरेट्शन हो चेंज करता है अब यह भी चीज है थी हमारे पास में जो टैंगेंशल एक्सिलेरेशन वो हमेशा रख नहीं करता है यह बी चीज पिद्छ तो यह समझना होता है तो यहां पर यांपने कने сп alone सि बना दिँव आफ सितना हंतो यहां से में बोल चकते हैं ति इतना होगा प्लस वाई-क्सिस में तो एक्सिस में तो पॉइंट पीटू पे एक्सिलेरिशन दिदा होगा अब एक्सिलेरिशन तो यह डियग तो तो जो जाएता है कि यह चलेरेशन चेंज इन चलेशन टैंजनेशन में अब एसीप सर्फिया होता है वीश फॉर भाइए आट तो यहां से देख सकते शाथ है जब अपने पास में तितनी क्या है ती सुल्वत दने बाद रूट यह ती जो वैल्लू है हो तितनी है अब यहाँ पर मैं दोर बार इस पोश्चन तो समझाता हूं आंसर अपने पास रूट टू भी इस पर बार आ रहाएगा इस पोश्चन में थोड़ा सा डिफ्रेंस किया है जो मैं पर आपने पास में तो समझना आया है तो यहां पर वेलोसिटी सेम रही दी बस टारेक्शन चेंज हो दी वेलोसिटी सेम है लेक्रेब्ल में सेमें के टेंजनिशल एक्सेलेडियरेशन नहीं होगा नेट एक्सेलेडियरेशन में प्रिफश्चन में थी एक्सेपी वहा इसलिए यह बोलते हैं तो साय है वो अमेशा बड़त रकता है चाहें यूनीफॉर्ण मोशन यह फिर ना स्पुल दिया तो वेल और अपने पास में है कि सेंट्री पीटल को हम रेडियल एक्सिलेशन भी बोल सकते हैं तो यह है तो यह तो पूछ सकते हैं अभी आप अब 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 याद रखना है और दूसरा अपने पास में जो है फॉर्मुला कौन सा होता है यह और जो सेंट्रीपिटल है उसे लिए 20 पार या फिर ओमेगा इस्पार एंटू में आर ये फॉर्मला भी होता है तो यह बात परते हैं यहां पर अब मदले कोजिशन पर बढ़ते हैं अपना जो है तो यह अगला कोजिशन हम देख सकते हैं आप इत्या पुछा है अपने पास वर्दरन से हैं वर्द पावर एनरजी का कोशन है फोर्स डिस्प्लेश्मेंट ग्राफ दिया है जो सबसे बेसिक वर्द पावर एनरजी का पहला ही पोश्चन होता है वर्दरन निकालने वाला है तो ब्रदरन में जो पॉश्चन बनते हैं अपने फोर्स डिस्प्लेश्मेंट वाले वह ही फोर्स डिस्प्लेश्मेंट ग्राफ था तो इसको मैं आपको वैसे एक बार समझा रहेता हूं थि हमसे इससा थ्यारी होती है तो इसमें उता है व्योंक्राश्ट का फॉर्मुला देख एक्वेशन बनाते देगी तो इसे बनाते देगी तो अटीडरेट करना पता है तो इस सोच्छन में एक्स इस पर लिमिट रहती है है जैसे इस कोशन में है एसे लिमिट पता होती है तो इसको निकालते तिर इंटीडेड करते हैं अब जब मैंने आपको जैसा कोर्षन जब पाइंने इसको यह नहीं दिया था उसमें भी मैंने बताया था थी जब हम ओसा मतलब होता है ती एक इस थे तहीं तो फोर्स डिस्प्लेश्बेंट चाहिए तो फोर्स डिस्प्लेश्मेंट जो एक आपर इस तएद्ध और चीज होती है यहां पे ति हमें जो यहां पर पॉजिटिव नेडिटिव दोनों डिपेंड दरता है तो अब इसमें हमें तोहां से तोहां तक पुछा यह एक क्वेशन तो हम देते हैं अपने इसमें रिलेशन बेट्विट्विन देवन हैं वर्दरन पुछाएं दिश्प्लेश इन दा पॉडी फ्रॉम एक सिक्वस्टू बन मीटर टू एक सिक्वस्टू फाइम मीटर विल बीत तना होगा तो एक सिक्वस्टू वन से फाइब तक पूछाए ते बल्ट अब मैं यहां कोशन को अच्छे जी लिट नहीं थी आपन से तक पूछाए तो यहां पर क्या लेना है बस एरिया लिए हम वन पार्ट पहला पार्ट जो है पुट्या आपने पास रेक्ट एंदर तो बेस इंटू में आइट हो जाएगा वन इंटू में तैन वाले ता वन इंटू में फाइव फिर थड़गा लेगा माइनस होगा वन चाहे इसे समय डेगा था तो यहां पर हम देख सकते हीं है अपने पास है तो यह अपने पास में तराप है तो इसला हम निकाले में इन तो नाम दे दिया जैसे फर्स्ट तो एबी-सीवी से इन पो दिया यह सी एफ ऐसे एना जी एज एफ आई फिर आई-जे ते ट्राइंडल है तो इसला एडिया निकाल लाएं तो सबसे पहले हम कौन से तर निका है तो यह पहले हम पहले लगा सकते हैं माइनस वरम इंटू में पहले होग है तो बेस इतना आपने पास बन इन डिन्य हो जाए तो यह वेलू आई थी फाइब तो फस्ट से वेलू की की नहीं हो गया जाताए वां-स पहले और फिर जो लास्ट वाला ट्राइंगल है उससे लिए हो जाएगा वन इंटू में तो फाइव प्लस टैंड इतना होते हैं फिप्टीन जूल आजाएगा अपने पास तो यहां पर हमें डायरेक्शन तो यहाद रदना है कि हमें प्लस में नहीं लेना ति वर्द दन है वर्द या तो ऐसा तर हो थी उपर थे सबको एड़ तरते नीचे तो माइनस तरतो यह फिर डायरेक्शन प्लस फाइब से माइनस फाइव सीधे भी चैंसल तर सकते हैं देतरा है ती ग्राव से सेम आएगा तो उससे में यहां पर एरिया पाइंड आ जाएगा इतना पंद्र जूल कोई तो पूछ रहे हैं सब किसी तो भी इस कोश्चन में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो पूछ प्रताश मिश्रा कोई डाउट नहीं है तो हम आदे बढ़ते हैं जिन तब ही दलत हुआ हो बेज़ कि इत बार फिर से समझाना है तो मैं बता देता हूँ याँ पर फिर इंप practicing ना गटना हुआ तो अबना है पना तो सब जब सकते ही आप के आपने फूर्स याप से विलेंट त्राफ uकित ब्लम ह webinar ब्लट द्या होताoud चल रहा है यह चीज डिफरेंशियेट करें तो स्लोप तो यहां पर हम पार सथिए हैं ठीप दिस पेटमेंट में तर्यार यह और हमें पता चल रहा है हमें तहां सितां तक भूचा है से फाइब तब टोटल नहीं बूच तो एरिया निकालना है अब हम यहां पर देख सकते हैं में फर्स्ट पाट का जो होगा हो तितना होगा बने टू में तू में तेन हो जाएगा यह फस्ट वाले का सैंत वाले होगा वने टू तो यहां पर चल लाए उपर का प्लस फैंब नीचे था मैंने सभी सीधे हो जाएगा और थडवाले था आप इंटू बेस इंटू आइट से निकाल लिंगे तर फाइव फाइव आएगा तो फाइब प्लस टैंक इतना हो जाएगा 15 चूल अभी भी टूही डाउट हो तो पू अधर्ला कुश्षन अपने पास यह थे लिए लगवर ती इसमें बुलाई एक सॉलेड स्फियर है जो फ्री स्पेस में रोटेट कर रहा है इफ इफ इट्स इफ दा रेडियस ऑफ स्फियर इंक्रीज इंक्रीज तीपिन मास सेम विच विच वन आफ दा फॉलाइं विल बुलिया तो हम तैसे देखें देखो सॉलेड स्फियर रोटेट कर रहा है अब इसमें रेडियस ऑफ इस इंक्रीज इंक्रीज इंट्रीज इपिन मास सेम विच विच वन फॉलाइं विल नॉट भी अफ्टेट अब हम यह चीज पता होनी चाहिए ती फ्री इस पेस में जाएगा बारी बल सुनने होगा और जब फोर्ष नहीं होगा तो कोई वहां पर नेट टॉर्थ भी नहीं आएगा जो जड़त जो हम पढ़ते हैं बलागून टॉर्थ जो पढ़ते हम तो वह टॉर्थ यहां पर जीरो होगा जिन्ती कोई एच्टर्नल फोर्स नहीं है तो जा नहीं आएगा और फिर उसकी वज़ए से वहां पर क्या नहीं होगा जब टॉर्थ नहीं आएगा तो इसकी वज़ए से मोमेंट्ट ऑप इनर्शिय और्ष जो रेखने तो दी ताव और डी तो इस वज़ए से जब हम हम हमें पता है तीसी भी पॉं जो फॉंस्टेंट उसका जो डिफ्रेंशेशन होता है वो जीरो होता है किसी भी constant quantity का डिफ्रेंशेशन ते होता है जीरो तो जब हमें पता है ताव इक वस्टू क्या है डील बाई डीटी और जो अपारे पास में त्या है यांपे टाव है वो देतना होगा जीरो क्योंति free space and net force है नहीं तो तो उसकी वज़े से यांपे यांपे यांपने पास में आई ओमेजा तो आई ओमेजा से हम देते हैं ती आई ओमेजा में अमेजा से रहता है आई बड़ेदा तो ओमेदा धट जाएदा ओमेदा बड़ेदा तो आई धट जाएदा ऐसा होता है जैसे अब यहां पर रेडियस इंत्रीज दर रहे हैं तो जो मुमेंट ओफ इनर्शिया वो इंत्रीज हो जाएगा तो उसकी फिर वेलोसिटी कम हो जाएगी यानि ओमेदा तो यहां से हम फाइंड दर्टे हैं चीज लिए आई ओमेदा होता है आई इंत्रीज होगा तो आई गट जाएगा ऐसे हमें आपर फाइंड करते हैं तो मास को सेम रखते हुए तो आमें पता चलते आंसरते होगा एंगलर मोमेंटम बाती यहां पर मोमेंट ओफ इनर्शिय हो रही है तो person ね अचेंज होगा एंगलर मेनों आई ओमेदा है तो आई बढ़ रहा है यहां लुटेस्ट मालेता है लेकिं तो इसकी वहाँ जासे चेंज होगा एस दूसरा पॉर्म्मला रोटेसिन छीन्ध स्ञेंके का है स्वगद listeningtown retail है जासे हम नॉट्मलल बंदी मोशन इसमें पी स्कारवार टू एम उता है यहांपे होता है यहांपे ल्सकारवार टु आइप कॉंस्टेंट नहीं है तो इस वज़ें से यहांपे जो रोटेशनल टाइनेटीज एनर्जी वो टीत्री जो दी अन्हांप मोमेंट ऊपनेटीज होगा एंगुलर वेलोसिटी दी जो वर्बॉन इंट सौनम मोर रहा तो समझ में आदे आओ तो आप सब उते बोलते हैं हम आद ले कोशिन पर बढ़ते हैं कि अपलाई पर बढ़ते हैं हम आप साथ आप बढ़ते हैं कि अपलाई आप से तो अब हम अदली कोश्चन पर बढ़के हैं जो है अपना तो यह अपने पास में 19 कोशन है इसमें आप देख सकते हैं तो इसमें अपने पास में यह अपने पास में अब तके अपने पास में यह रथा हूआ है और यहां पे इससे बंदा हूआ यह रसी नीचे आई दी भाई जब यह है बंदर ऊपर चड़े था तो रसी नीचे फोर्स लगाएगा जिसकी वज़े से रसी नीचे आई दी तो एम मास ता जो ब्लॉत है वो आदी थी तरफ मूव होगा तो जब इस एक्सेलेरेशन से मूव तरी था यह पूछा है यह तो आप इस तो तरहें दे वो चीज देखते हैं अभी अनलम में मन्ती वाले तो आप इस तो देखते होंगे तो यह पोश्चन आप देख सकते हैं यहां ठीज स्वीला यह अपने पास में मंती ऐगा तो जब इस पर चड़ेगा तो यहां पर टेंशन जान रेट होगी तो हम बोल शत्ते हैं ब्लॉट पर आ देती तरफ टेंसन लदी अब यहां से पता चल दा थी जो अब जब लॉट मूव तरह था आ देती तरफ तो उस पर कोई ना को यह ना चाहिए तो नेट फोर्स त्या आए आप पर जो उसको मूव तरह रहा है टेंसन इसकी वाज़े से वह तर लिए और उसको मूव तरह देना हमारे पास अब वह तरह से आई दी वह चीज़ है तो सबसे पहले म मास के लिए तरह टेंसन इत्वर्स तो में लेती है मास इन्टू अचलेरेशन इसमॉल म मास के लिए यानि बंदर के मास के लिए हम निताल लाएं तो इस पर नेट फोर्स मास इत्वर्स पिर्स टूर्स होगा अब सोलत है तो यह जो गलाव हो एचलेरेशन होगा वही तो रसीत है स्पेक्ट में बंदर था ओन तो ऊक्षोड यह बंदर AT दिबन है तो कुर्शन में तो ए लोग सिधिकर देवाला एक एक चलेडीशन ऊफ मंती ती वेलु अपने पास में हैं आजाएगी ए-0 रेस्पेक्ट टर्म डिवन है तो एलोग जो है वो रेस्पेक्ट में रसी ते रस्पर्ट में ए एलेशन दिवन आए ए-0 अपने बंग में से मिलीट जुके ृटली आजाए गयेृत अब यह हंपे अपर ले लिए अहां से हमें 33 डी चाहिए आप चाहिए तो ए वाली टर्म जो है जिसमें एसको इस साइड में ले लिया तो यह हो जाएगा तो आप लाइन अ básAM आजाएगाज इंट अ कोउड़ा और यह चाहिए थे तो प्लस में प्लस में आ जाएगा और यह थो यह नाइँ longer यह अपने पास में आती है तो थैसे हुआ है यह समझना होगा थी हाँ हमने आपे जो है सबसे पहले तो अपने ब्लॉक ते लिए एक पिछन लिए थी फिर हमने बंदर मास्ते बंदर दे ले ले था अपने डाउट हो तो पूछले नहीं तो फिर हम आदले तो पर आदे बढ़ते हैं जिस भी बच्चे थे पोश्चन पेपर में दलत हुए हैं वो जरूर अपने डाउट हों तो थिलियर तरहें तो आदे पेपर हों में जब ऐसे पोश्चन आपको देते दे तो जलत नहीं तरहें दे तो यह बेसिक और कॉमन पोश्चन है आपको जब आप अलग अलग पेप सब्सक्राइब को मिलें तो इस वज़ए से फोश्चन तरह हैं ती सारे डाउट यहीं पे त्लियर हो जाएं इसलिए आप यह लगास लबाई जा रही है पेपर डिस्टर संथी अब अब अपने पास एक पोश्चन है अपने अपने आदेच सकते हैं यहां पर से तो तो यहां है तो इस यह फी रोटेशन मोसन से खोश्चन है जो तॉट वाले इंप बैलेंस वाले बाला जो प्टम उसने रहे ना रोटेशन मोसन में रोड में तरह आते लिए हो है तो एक weightless rod है is added upon by अपबाड parallel forces of two newton and four newton at and a and b respectively मदब अगर हम diagram प्रोट नहीं कुछी सरी नहीं तो यह rod है उससा तो यह mass यहां पर जिवन नहीं है तो उसको massless बोल दिया और अब उस पर दो force लग रहे हैं दोनो फॉर्नर्स पे रोट थी उस पर टू-णू-णू-फोर्स लग रहा है अब नहीं थी नहीं तो इंगल पे हैं तो प्यू-णू-फॉर्न, दोनों यह पिलाग रहे यह बहुझे हैं तो आभा था नीजय उपार ustani with व adesso ये घिवांचे ते ये समिघा रहा है अब कुसी पॉइंट लबाना होगा यह चीज़ पूची बाई तो प्रोए यह तो पता है पर वह मिडल में लदेगा या फिर वो ए एंड पर लदेदा या तून्सी तुन्टन ती साइड होगा वो पुछा है यहां पे तो इसलिए हमें अब फैंड दना होगा ति तैसे स्छ न्यूटन लगाँ तो इसलीए हमनत्या खाइंत रहें यहां पर देखते हैं यहां पर तो जो जो है तक रहें ने इसको टॉर्थक टॉर्थ हो अचाहिए जब भी हम ऐसे रहा है विश्द को गते हैं तो यहां बनाते है जो नॉर्मल फर्स बैलेंस तर रहें तो टॉन न्यूटन प्लस जब हम रोटेशन थी बाप करते हैं तो वहां पर टॉर्थ भी पॉंस्टेंट मतलब सेम होना चाहिए टॉर्थ भी तो बैलेंस रही थी रोटेट नहीं दनी चाहिए तो कौन से पॉइंट पर रथ हैं उसको यह चीज़ आंपे हैं तो देखते हैं उसको हम तैसे फाइंड कर हुआ है कि तो यहां पर हम देख सकते हैं स्काइब है इसी जो लैंट तो उनलो है और हम बोल सते हैं ती यहां पर जो तो हमने दी पॉइंट ले लिया, मान लिया थी दी पॉइंट है, वहां पे हमने 6-newton force लगाया और यहीं पे जो है, इसका balance point है, ठीड है, center of mass बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं, A और B पे तो सबसे पहले 2-newton, 4-newton force उपर लग रहा है, और 6-newton force दी पॉइंट पे नीचे इसे जो distance हो दी, वो तितनी हो दी 3-s, अब यह value हमें find दनी है, x और 3-s थी, तो तैसे करेंगे उसको, अब हम देखते हैं, बस हमें तो इसमें पता ही है, यह हमें net torque 0 बनना है, point B पर, ठीट है, point B पर हमें net torque 0 बनना है, तो इसके लिए त्यातना पड़ेगा, तो यहां पर हम बोल सकते हैं थी, अब जब point B पर नितालें दें, तो torque ज्या होता है, torque ता formula ज्या होता है, force in 2 में जो length है, आर perpendicular length जीचे बोलते हैं, वो radial length, तो sits in 2 में radial length इतनी 3-s, और direction पर नितालते हैं torque वाली, वो आपको आना चाहिए direction मैं बता देता हूं आपको, जो direction पर निताल जाए थी, हमें त्यातर नहीं थी, force in direction में अपना एक तरी तरीते ही सारे होते हैं, तो होता है थी, हम R-f तर लें direction या फिर R-f तर तर निताल चाहिए, R-vector और F-vector तर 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 देंदे तो उससे direction आजाएगी, जैसे आपको बोलाएं, तो R-vector थी जो direction होती, व हो जाएगा, माइनस जे में force, तो उसी direction हम निताल लेंदें, तो R-f तर निताल सकते हैं, या फिर एक तरीका यह होता है, हम जो है, मतलब अपनी जो उंगलिया है, उन्तुर पहुंची direction में रता है, रेडियल लेंथ ती direction में या फिर जो अपने R-f लेंथ उससी direction में रता ह है, और force ही direction में अपना उठा रहाते हैं, फिर उसको जब rotate तरीने, तो उससे भी direction आ जाती है, अपने पास में, plus या बाहर ती, जो है force अगर बाहर आ रहा है, बाहर और अंदर आपको पता होता है, जब मेहिदेने criticism पढ़ते हैं, तो मेहिदेने criticism में भी यह direction माला आता है, पता होगा, तो उसमें dot और cross का मतलब तरह होता है, वह मैं आपको बता देता हूं, dot का मतलब होता है, जो plane है, उससे बाहर ती तरफ, मतलब आप ती तरफ आ रहा है, तो उसको dot से रिप्रेजन करते हैं, और अंदर जा रहा है, minus theta में, dot होता है, बाहर ती तरफ नहीं, plus theta, minus से रितलों होता है, क्रश है, तो यहां पे कौनसी डायरक्षन होते हैं, आमißtरा, fine था था नहीं तो यहांपे जो डायरक्षन होते हैं, यहां पर ज़ो. ist officers टे फार, पॉर्स दिफाइर डियो नियूटन ते लिए, फार दे तो यहां पर जो डायरक्षन होते हैं, और आपर बाइसे भी पता चल दाए थी शेट नीचे है तो नीटन ऊपर है दोनों फोर सी डायरक्षन आपोजेट है तो फिर जो टॉर्थ है उससी डायरक्षन में आई धी यानि माइनस तो आई जाए तो से इंटू 3 माइनस से और 2 ते लिए डिस्टेंस टोटल पिकी है तो 2 इंटू पर पर यहां पर सीथे ही बी-पॉंट थे एक्रस तॉर्ट तो net तूर्थ जीरो गया ना पर यहां पर तो फिर वाले फोर्स ता जो तो न्यूटन पोर्स यह उसता टौर्थ जीरो हो जाएदा तो यह कोश्चन आपको समझना आते होगा मेरे सबसे टौर्थ वाला कोश्चन है आपको आनी चाहिए में सबसे चीज यह होती है डायरेक्शन वाली चीज में तो सबसे चीज यह होती है अपने पास डायरेक्शन तरह से नितालते हैं यह बात उती है कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं फिर अब अधली पूश्चन पर बढ़ते हैं कि अधली पूश्चन पर आप दो पूश्चन पर पर बन तो यह अधला कोश्चन नहीं थी यह आप पर क्या बुलाएं थी एक बॉल उसको अमने ड्रॉप दिया है फ्लोर पर फ्रम हाइट ऑफ टैन मीटर थी आइट से नीचे तरह फ्री फ्री फ्रोल ती तरह है फिर यह नंजमीन से टत्राने थे बाद रेबाउंड तरही मतलब फिर से उपर उठे दी फिर से ऊचलेगी फिर यह तैन मीटर थी आइट तत नहीं उचली तितनी उचली ते वर 2.5 मीटर था ठीक है दूसरी तेस में इस इतना एवरेज एक्चलेडिशन होगा यह पूछा है ठीक है यह चीज़ समय में आ रही है इतने टाइम के लिए पॉइंट जीरो बन से दिन के लिए एवरेज एक्चलेडिशन त्या होगा है यह चीज़ पूछ है तो अब हम तैसे उसको फाइंड परेंगी देखते हैं डायग्राम ते थो इसको समझेंगे सबसे पहले तो इस ता डायग्राम बनाना पड़ेगा ह यह कुछ भी समझ में नहीं आएगा पर डायग्राम से आसान हो जाएगा तो यह हम देख सकते हैं इसमें अपने पास में त्या होगा सबसे पहले हम देते हैं यह वेलोसिटी अधा टाइम ऑफ इस्ट्राइट इन दा फ्लॉट तो जब नीचे ती ती तरफ यह आई दी जो तो वीवन मेलोसिटी हो दी जब टैं मीटर हिड से आ रही है तो तब से तनी वेलोसिटी तक पहुंचे दी तो उसको बोलेंगे देख अंडरूट जी यह वेलोसिटी हो जाएगी तूजी एज़ी एच में टो इंट्व में जी कि विलू नाइट ऑफ तर यहां से अपने प बार्ट पाद थी अंधर और टू जी एच-टू उदी तो इन्टु 9.8 इन्टु 2.5 तो पर चाहिए है या जाएकी यहना 25-5 हो जाएगा 9.8 2196 14 आसे तर अपने पास आ जायगा यहना 1.4 इन्टु 5 तो वैल या जाएगी यहना यहां पे 7, 14, 15, 70, तो उसे साब से यह 7 मीटर पर जादिन हो जाएगी वेलो, चेंज इन वेलोसिटी तीन होई, चेंज इन वेलोसिटी तीन होथी, यहां पे देच चतने, चेंज इन वेलोसिटी भई, 14 पहले थी, 7 बाद में हैं, तो final minus initial, अब यहां डारेक्षन ता तेल है, डारेक्षन ता फंडा यहां पे पूरा, अब हम बोल चतने हैं, जब बॉल उपर जाई दी, दूसरे तेज में, रिबाउंट दने थी बाद, डारेक्षन ता आओ धी, उपर ती तरफ, हैना, जब ती जब बॉल टतरा रही है जमीन पे, तो डारेक्षन फोंसी है, नीचे समझ रहा है, यह चीज हो थी, जब नीचे टतरा रही है जमीन पे तो डारेक्षन है नीचे, तो उसको लेंदे माइनस जे तरफ में, और जब रिबाउंट तरती उपर जा रही है, तो डारेक्षन अपोजेट है, तो फिर वेट्टर ते आओ जाएंदे, एड़ हो थी, यहां, इसलिए हम याद अपना है जब बाल रिबाउंट करते ऊपर जाए थी, तो डारेक्षन प्लस Y- AXX में, जब नीचे जब टतरा रही है, तो डारेक्षन हो जाएंदे, तो फिर वेट्टर एड़ हो जाएगा, तो फिर इन फिर एट्टर इड़ होँ दे, तो फ तो यहां से हमार पास में वेलु टितनी आ जाएगी 21 डिवाइड बाइड पॉइंट जीरो बन और यह हो जाएगा इसको अब बार तभी तो बॉल उपर जाएगी तो टू बन डबल जीरो आजाएगा समझ रहें इस चीज़ लो तो यह चीज़ है यहां पर हमें में ली तिस्वा याद रखना है डारेक्शन पहुंची है जब बॉल नीचे टत्रा रही है तो डारेक्शन माइनस वाई एक्सिस माइनस ये तेप और जब उपर पहुंची रिबाउंट दने बाद तो प्लस ये त टाइम से उस्से हो जाएगा अपने पास ये चीज़ समय नहीं होगी तो यहां पर आदना अंत्र पार्टी बोल रही है तो हम अधलेक्शन की तरफ बढ़ सकते हैं जो तेज़ सकते हैं यह उप्षन जो तेज गोशन थे ते से साब से ते टेज़ ते ट्वंटी वन अंड्रेट पर दो अप्षन है नीचे ती और उपर ती ओर तो आएगा उपर ती जो बॉल हो उपर जा रही है वाइनल जो रिबाउंड करने तो इसलिए उपर ती आ रही ऐगा इंचन डिरिन इस पीरिएग इंट तो यह अम है न पर मान पता है वैलुसिटी पता है तेसे तरी इसको अब हम दिखते है और तायम भी इवन है ति 5 से दिन में तो यहां पर हम देते यांगे यह इस तो तैसे कर सकते है यहां पावरते उपर अच्छे कुछन मिलते हैं, जब आप कुछन करते हैं, तो पावर देओपर जैसे तल भी, हमने इस पूशन दिया था, वो भी अच्छा गोश्चन था तो यह भी ऐसे ही कुछ ठीट है इसमें तो यह देख सकते हैं आप यह यहां पर पावर जो है वो त्या है बर्तरन डिवाइड बाइड टाइम यहां बर्तरन डिवाइड घ्ञो में बोला वय फॉर्मुला वर देगा स्क्षिक्षिक्षक्यजीवर्टरन फील आंट्व बरेख में कोश्च से आएगा ऐगा अब कर दिन हां इंटरीज यह आप ए यह प्याहर से बोला है कि राष्ट से तैन मीटर पर सथिंप वेलुसिटी उसको मिली है तो अपने पास एंजन उसको ठैन रेस्ट से मोशन दिया तो इनीचल टाइन टाइनेटिग जीरो हो दे फाइनल टाइनेटिग जाए दी तो चेंज इन टैने टेक अपने पास में आ जाए बाट तो हाफ एंबी स्फएल माश्च इतना था 10 तो तो टैन्स पावर 3 टलिया इसको वेलोसिटी 15 दिवन है तो 15 का इस्फएल हो जाएबा इवाट वाट टाइम तो इसको इसको तरिंदे तो इतना आ जाए जाए तैए तो यह हो चाहिए तो टू टूटी फाइब अपने पास में आ चाहिए ऑप्शन में आपको दिपरा होगा यह आँसर तो इहां पर इंपोर्टन चीज ते आ दाए थी हमें यह तो आद चाहिए थी उस समय थी हम बरतलन जो है वो ही तो इंपोर्टन के आ है ऐह एंट्री नेटेश के सरील को प्राइंटेया पर कि उस में पर या याद नहीं आता में लिए तो यह तिलिक कुदना चाहिए जब आप पूर्शन परते हैं डिफ्रेंट स्टैप तो आप याद हुदा था को शन्ता पेटर कोई डाउट नहीं है तो अब हम आधिक पूर्शन पर बढ़ सकते हैं अब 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 तो यह अपने पास में यह उत्याफता टू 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 डवल जीलो आंसर जो सेटेंड उप्शन हो जाएगा इसाटी द्याइब अब अब अदला कोशन जो है घुत्यात है रहा है अपने पास से नीचे जाएगा तो यह ब्लॉथ अभी इनीशिल इससे जोड़ा हुआ है तो जीरो वेलोसिटी हो दी इनीशिल लेकिन पाइम मीटर जब यह नीचे जाएगा तो उस ती जो पॉटेंशिल एनर्जी इस्टोड है वो नीचे जाते ताइनेटेट एनर्जी में त्या हो हो दी इस्प्रेंट एनर्जी जो इस्टोर थी वो तिसमें चेंज हो जाई दी इस्प्रेंद एनर्जी में तो यह चीज पुछेगा आप मैक्सिमूम कंप्रेंशन पूस्ता है इन सवालों में तो हम सबसे पहले त्यात रहेंगे नीचे जो ब्लॉथ आयदा तो उसकी वेल कर रहा है तो जब इस्प्रेंट से टट्राएगा तो हम मैक्सिमूम में फॉर जो मदल्त हो थोड़ा सा टत्रा चाए और उसमें चेंज होती जा रही है प्राइनेटेटेटेटेटेटेटी चेंज हो रही है इसमें इस्प्रिंडिनेटेटेटे पाद पाद तो वो मैक्सिमम इनर्जी तर रहायाया तो आप तो प्रैविस्वाइब तो जो हाफ एम बी स्वाइर नेटेट एनरजी उदी तैन मीटर पर से इन से उसको हम हाफ एक्स पर बराबर देंदे बैल हुआ जाएगी अपने पास यहां पर इस्प्रिंग पॉंस्टेंट दिवन है फोरंड्रेंड न्यूटर पर मीटर ठीद है और मास हमें यहां पर लेते हैं इसला सॉलीशन तो यह देख सकते हैं आप जैसे मैंने बोला थी 14 द्राम तो हम नीचे छोड़ेंदे पांच मीटर से तो सब पहले नीचे वेलोसिटी नितालेंदे तो से लिए डायरेक्टी या तो हम ऐसे भी तर सकते हैं है ना थी हम डायरेक्ट से तरहती सार ज पर उससे आफ एम इसक्वारेक्ट से तर जाते हैं या फिर उपर जो इस्प्रिंद में पॉटेंशल एनर्जी तो वही बाद में तुम अपने पास अपने पास तो एच तो एच ना जाएज है तो एच तो एक तो यह जाएजा है यहां पे टू एमजी एच बाए ते अंड में जैंज गिया डिवाइड वाइज या 10 पार मैनस 3 इन तो में g थी वेलू टैंड है हाइट 5 यह तो से एक टैंस से तरें कितना होगा माइनस वन मीटर या फिर 10 सेंटी मीटर गोल सकते हैं इसको अंड्राइट से मल्टिप्लाइ करने दे बाद कि समय मा रहा है दोनों तरीते चैहें और तो इनिशियल पॉटेंश पूटेंशुल एनर्जी के बराबर तर दे या फिर पहले वेलूसिटी अटल्ले नीचे और हाफ एमबी इसस्वाइड को में स्प्रिंशल एनर्जी के टो भी आंसर आ जाएगा तो कोई भी डावटो तो पुछ सकते हैं इसमें सिंपल यह कोश्चन कोई ज्यादा कुछ है नहीं इसमें अब अध्ला कोश्चन तो नहीं देते हैं तो कि है अधिया मैं नियूटन याद्ध कर एे तो मिलते हैं और अच्छा प्पूर्शनन न्यूटन एह में इत cel पेपर में उसकित마 50 मान नहीं सखते हैं लग बड आते हैं ये पोशिन तो तो इस पोशिन में देते हैं तो अपने पास टू ब्लोग्राम एंड धी किलो डूब्लक सिस्टम ब्लाः तो यहां पर अब इसे बोलता है थी री किलोग्राम और सर्फेस के बीच में फ्रिट्शन है या नहीं तो तो हमसे अब दोनों और टूथ लोग्राम ब्लोग में 20 न्यूटन ता फॉर्स एपलाई है तो तूथ लोग्राम पे लिए कौन-कौन से फॉर्स अश्व करते हैं तो टूथ लोग्राम पे कौन-कौन से फॉर्स लदेंगे तो 20 न्यूटन ता फॉर्स लदेदा एथ नॉर्मल लदेदा इस पे नॉर्मल एपलाई होगा और एथ फ्रिच्छन फॉर्स लदेदा अब यहां पर यह भी पता बनना पड़े था थी हां भई तो टूथ लोग्राम पे फ।रिच्छन ती डारेच्छन ती आया है और थ्री लोग्राम पे फ।रिच्छन लदे था पीछे दी तरफ अधर उपर वाले ब्लॉक पे पीचे पें इसली है तो नीचे पीचे लगए तो थ्री त्री तो प्रिशन फोर्स चे एक थे पर तो थे फ्रिट्चे उससे आँसर आजाएगा आपने पास जो है इसमें तो यहां पर अपने पास दो भुख हो गई टू और थी त्य है ना इसमें यह अण्यां पर अपने पास दो भलाउग्प हो गए टू और खीड है ना इसमें अगर हम देते हैं तो नॉर्मल ती वेल्यू सबसे पहले हमें फाइंड दनी पड़ी थी एमजी त्री प्लस टू फाइव फाइव इंटू में टैन कितना हो जाएगा पूंटी गृपने यं 되지 जो है अगर हम देते रहें वहां पर उसे यहां पर नहां जाएं की सबस्क्रीति तो नॉर्मल 20 हो जाएदा है यहां पर ट्रिच्टन फोर्स मू इंटू एन यू थी वलू पॉंट फैव नॉर्मल हो थे टूंटी इंटू पॉंट फैव इतना हो थे टैन न्यूटन तैन न्यूटन वलू आ जाएदी अब हम दोनों ते लिए फोर्स निकाल लें दे टूट ब्लॉग पे आदे लगा है 20 और पीछे लगा रहा है 10 तो नेट फोर्स हो दिया 10 10 इतना है टू इंटू एक्चलेरेशन एबन जो है वो एबन माल लिया तो यह तैन बाइटू हो जाएगा एबन इतना है तो नेट फोर्स फाइब मीटर पर साथेन इस्वार तो एबन थी जाएगी 5 मीटर पर साथेन इस्वार रहा है थी तुलोग्राम ते ब्लॉग ते लिए जो है यहां पर देते हैं तो नेट फोर्स फ्रिक्शनल फोर्स जो आदे ला देदा 10 न्यूटन और उससे हम एम एटू ते पराबर करते में मास ती वेलू 3 एटू ती वेलू पर यह अपने पाद सबसे पहले हमें इसमें त्याद आना पड़े था नॉल्मल मंदब फ्रिक्शनल फोर्स निकालना है नूंटू एन्टू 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 टैन एमजी तो इत्वस्ट्वांटी और फिर दोनों ते लिए एक बनाएंदे और नेट फोर्स न तो अब हम आधे देच सकते हैं समिन में आधे हो तो आपको वह भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं आप अब ही यह अपने अपने को से है इस ओ ओ रोलिंद डाउन एन्प्लाइंग ऑफ एंजल टीता विदाव स्लीपिंघ दू थी जैसे यहां पर विदाव श्लीपिंघ जो है विदाव स्लीपिंघा होधा है और दूसरा जो कुछ थेश है वो तौन सर्थ यानि स्लिपिंग हो रहे हैं और दोनों ते लिए अचलेशन ने दालना है तो इस ते लिए हमें पता है अब जब नतल सेम है यानि इंक्लाइट प्लिंग सेम है तो जो एचलेशन ता फर्मूला होता है तो नौर्मल प्लाइशन में तो त्या होता है आपने पास जी साइव टीटा होता है और जो मतलब उसके लिए तौन से होता है जब रोटेशन, जब और रोलिंग धी तो जी साइन टीटा पॉन फ्लस टीटा फ़ार रेसपायर रेसपायर यहुटा पॉनुला Show पनना है तो जी से लिए इतनी होती है वो अंते प्रिंसीपल एकसिस से मोमेंट ओफ इनर्शी आए उसता जो मैंचनिट्व वह लीने होती है जैसे लिंग ते लिए तत्या होता है म्यूला इसके हूं निकालते हैं तो तो देख सत्य है इस तरह हम सॉलीशन त्यार होता है तो यहां पर हम देच सकते हैं थी है तो ने सबसे पहला तो उसमें तो रहां कि आ जाए तो चलिक अपको डायरीशन से आता है यह फॉर्मला वेशतो पर हमें जब फॉर्मले आता है तो हैं तो एचलेशन का। है और फ्रिट्शन वाला पीस में फ्रिट्शन का फॉर्मला और याद रतना वता है उसके ऊपर बीद पुछन यह पोले चार पॉर्मले में आपको याद रतने मिपढते हैं कि रोलीं में स्लिपिंग विदाओ ट्रोलींग तो यह हो जाएगा अपने पर नापने पर बाइट वाय फेलु बन रहती है नहीं यह पर दो यह अपे वैल्यू आ जहीद ही तो ए रोलिंग अपने अपने पर पॉन एसलिपिंग तो यह अए कि इस आएगा 1 यह आपने पास आजाएगा यहां पर तो यह है फॉर्मुली हमें याद होने चाहिए दोनों यह तो प्यॉर रॉलिंग में एक्षिलेडिशन था फॉर्मुली लगता है और स्लिपिंग में तो जी साइन टीटा होता ही है जो फोर्स लगता है नीचे ती तरह होता है है एंजी साइन टीटा होता है मास से डिवाइड रते हैं तो जी साइन टीटा हता है तो उससे हम सीधे बढ़ सकते हैं इसको कि भी डाउट हो तो पुछ सकते हैं और फिर हम नहीं तो आदे बढ़ते हैं प्रोश्चन पर तो यह अपने पास में जो है कोशन क्या है थिया बॉडी थ्रोन अपवाड बेदन इनिशल इस्पीड ऑफ बॉड़क आई वैक बाडि तो नीचे जब आई भी तो प्रोशन junior टायम ला देदा उससे पूरे इंटरवेल में। इसे टायमी बूला जाता है। लिए उसे तो इसे लिए निलए है। तो तो इसे वैसे वैसे तो डायरेक्श पर जाने तर टायम निलए, उसे लिए, निलीए है। अब यहां पर चीज होती है कि दोनो टाइम नीचे से ऊपर जाने में जो तो नीचे आने में भी ला देबा तो दोनों पो टारेंट करें तो यू भाइजी जाने-था और यू बाइजी आने का तो टो है तो टाइरेक्टीं यहां से हम सॉल तब दर सते हैं तो देख सकते हैं आप है उन्हें वाल भू फेंदा है ना इन्टी से स्पीट पर से इन्पी वेलोसिटी से है ना तो टाइम इतना लदेदा टू यू बाइजी लदेदा टाइम नहीं तो आपको अधर थीची कोई फॉर्मुलर नहीं भी आदो तो आप लबा सकते हैं से वी तो यू प्लस एटी लगाईने तो उससे आंसर आजाएगा इनिसेल वेलोसिटी नाइंटी से उपर पहुंचने में उपर आइस पॉंट पर वेलोसिटी जीरो हो जाए दी तो बी ती वेलू जीरो रथे नहीं तो रहनती वेल्यू यहां पर टैन रथनी पड़े दी हमें मा सब्सक्राइम फिर आजाएगा अपने पस यू बाइजी वेलू आई थी यू बाइजी नीचे आने मिला देगा तो डारेट टू यू बाइजी लगा सकते हैं टू इन्टू नाइटी से त्रिवाड़ बाइट थर्टी टू तो इसमें तो तिसी तो कोई प्रॉब्लम होनी बाइजर नी चाहिए थो कर दो अब हम कर Scroll open ऐ सबर बंगारief मौद फोर्श श्पर अंट यSe सब्सक्राइब है जो अब लड़ती होई है उपर सब्सक्राइब को और उसको फिर थींचा है फाइब सेंटीमीटर तर और फिर रिलीज दिया है तो मैक्सिमम प्लस बॉड़ी थी वो तितनी होदी यह चीज पूछ रहा है तो इनरजी तिस्ते इत्वस होदी स्प्रेंड एनरजी थे बहुत जब 16 नीटन पर मीटर तो जब हम 5 सेंटीमीटर मेंच में तो इसको देख लेटें एक बाद जुक बढ़े तो यहां पर हम देख सकते हैं हमने दो कंडीशन मनाई इन स्प्रेंट थी सब्सेपली कंडीशन में इस्प्रेंट सस्पेंड़िड थे नॉर्मल यह भी लेंद्थ यह तेन अब हमने इसको फाइब सेंटीमीटर तत्थ सब्सक्राइब कर दिया नीचे तो यहां पर अब मैंस्टेंट इनर्जी जो हो दी वह मैंस्टेंशल एनर्जी ते इतनी इस टोड़ हो दी हाफ त्रेट सब्सक्राइब हो ही निताली है इसमें आप इन्टू में त्रेटी वेलो तितनी है 16 न्यूटन पर मीटर और एक सब्सक तो सब्सक्राइब कर में missionTube ऐसक्ते हैं तो एक गश्योड a-40401 सिंटिन तरह तो यहां पर करिंडे मैं पैद्शल एक इनरजी हो जाए धी इसमेंटें़ इनेर्जी होगती पैम्ठ चांसे कर देंड जी तो तेतनी फाथ है और यहीं तया हो दी उस्थी ताइन ये बि-दो दो जाहिए थि तो में आयने ऐगा किन दो डिली उसके हम पीक्राफ है ऑर कुछ हमें स्वार्ण तो हमस्के पुले ब tecnaperine पूछ सकते हैं अभी तो आज से लिए अभी हम यहीं पर स्टॉप करते हैं जो बात की कोशन है उनको हम फिर अदली प्लास में डिस्क्रस हरी में तो आप अच्छा ही होगा थी आप अपने डाउट पहले ही निकालते लाएं जिससे हम उन पोश्चन तो ज्यादा अच्छे से डिस्क्रस कर चते हैं तो अभी तत तो शायद आपते डाउट क्लियर हो गए होंदे और जो आपते अदली डाउट जो बच्चे हैं बाती कोश्चन्स में जो आपते 15-20 कोश्चन बच्चे हुए हैं अभी उनको हम अदली ता पेपर भी डिस्क्रस हरी ने तो उसते भी डाउट आप तयार रखे है आज इतला स्वाम यहीं थादम करते हैं अभी दो